मेरे सभी भाइयों को नमस्कार। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे और मैं भी बहुत अच्छा हूँ। तो आज हम बात करने वाले हैं इसराइल के बारे में। जी हाँ, कुछ बहुत ही ज़रूरी खबर आई हुई है, तो मैंने सोचा क्यों ना आपके साथ में शेयर किया जाए। और लास्ट जब हमारा बैच किया हुआ है इसराइल की फ़्लाइट जो हुई है, उसके बाद भी कई मेरे भाइयों के क्वेश्चन थे, तो मैंने सोचा क्यों ना उन क्वेश्चनों के भी जवाब दी जाएँ। जो मुझे पता है मैं सिर्फ वही बताने वाला हूँ। जो चीज़ें, कुछ चीज़ें, कुछ क्वेश्चन उसमें ऐसे भी हैं जिसके लिए आपको ऑफिस में ही कांटेक्ट करना पड़ेगा। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो ध्यान से सुनिएगा क्योंकि इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ होने वाली है, क्योंकि जितने भी मेरे भाई इसराइल जाना चाहते हैं उनके लिए खासकर। तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बता दें आपको, जो इसराइल का इंटरव्यू फिर से स्टार्ट होने वाला है। जी हाँ, जिसमें आपका ऑफिस इंटरव्यू अभी चल रहा है, ठीक है, और क्लाइंट इंटरव्यू की डेट अभी आई नहीं है। क्लाइंट इंटरव्यू की डेट जैसे ही आएगी आपको बता दिया जाएगा, ठीक है ना, ऑफिस से खबर मिल जाएगी आपको। लेकिन उससे पहले आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपका ऑफिस इंटरव्यू होना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आपका ऑफिस इंटरव्यू हो रखा होगा तभी आप क्लाइंट इंटरव्यू दे पाएंगे। जी हाँ, अब बात करते हैं इसमें कि इसमें किन किन ट्रेड के इंटरव्यू होने वाले हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ इंटरव्यू किन किन ट्रेड के होने वाले हैं। सबसे पहले इंटरव्यू जो है मेसन, जी हाँ, मेसन का इंटरव्यू होगा। उसके बाद में जी सेटरिंग कारपेंटर का होगा, ठीक है, स्टील फिक्सर का होगा और टाइल मेसन का होगा। जी हाँ, ये तो आपके ट्रेड हैं जिसके अभी इंटरव्यू होने वाला है, ठीक है। हालांकि ऑफिस इंटरव्यू अभी चल रहा है, तो ठीक है, जो भी मेरे भाई जाने में इंटरेस्टेड हैं तो वो अपना ऑफिस इंटरव्यू दें जाके, क्योंकि क्लाइंट इंटरव्यू तभी हो पाएगा जब आपका सीवी लाइनअप होगा, आपका ऑफिस इंटरव्यू हो रखा होगा, तभी आपका क्लाइंट इंटरव्यू होगा। अदरवाइज आपका क्लाइंट इंटरव्यू नहीं हो पाएगा। यदि आपने अगर ऑफिस इंटरव्यू नहीं दिया तो आपका क्लाइंट इंटरव्यू नहीं हो पाएगा। ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, ठीक है, इस बात का मेरे भाई ध्यान रखें। और इसमें एक और ट्रेड है, जी हाँ, सिविल फोरमैन की। जी हाँ, सिविल फोरमैन की ट्रेड है, ठीक है। और इसमें एक चीज़ और है, मैं आपको बता देता हूँ, जो सिविल फोरमैन है उसमें भाई इंग्लिश मस्ट है, इंग्लिश आपको आनी ही चाहिए। इन्होंने इंग्लिश के लिए कंपलसरी बोला हुआ है। इससे पहले भी जो मैंने वीडियो अपलोड की थी डिमांड को लेके, जिसमें मैंने फोरमैन के बारे में बताया था, उसमें भी आपको बताया था मैंने कि इंग्लिश इसमें कंपलसरी है। जी हाँ, और इसमें एक ड्राइविंग लाइसेंस भी कंपलसरी है। अभी इसमें बात करते हैं हम कि पासपोर्ट की वैलिडिटी की, कि मेरे भाई कई बार पूछते हैं, भाई पासपोर्ट की वैलिडिटी कितनी होनी चाहिए? तो भाई पहले भी बता दिया था मैंने कि पासपोर्ट की वैलिडिटी मिनिमम टू इयर्स तो होनी ही चाहिए। अभी टू इयर्स में वैलिडिटी होनी चाहिए पासपोर्ट की। उसके बाद हम बात करते हैं आपके पीसीसी की। ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि मेरे कई भाई विदाउट पीसीसी भी पहुँच जा रहे हैं। भाई विदाउट पीसीसी काम नहीं होगा, ये बात मैंने पहले भी बता दी आपको। आपको पीसीसी देने ही पड़ेगी। सबसे पहले कोशिश करें कि पासपोर्ट ऑफिस से पीसीसी बन जाए तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर आपको ज़्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है, आपको अपॉइंटमेंट डेट नहीं मिल पा रही है पीसीसी की पासपोर्ट ऑफिस से, तो आप एसएसपी ऑफिस से भी आप अपना पीसीसी बनवा सकते हैं। जी हाँ, लेकिन उसका ध्यान रखना है, उस जो भी प्रिंट होके आएगा वो इंग्लिश में प्रिंट होना चाहिए, ना कि हिंदी में। जी हाँ, हिंदी वाली जो प्रिंटेड पीसीसी होगी वो वैलिड नहीं है, इंग्लिश में ही प्रिंट होनी चाहिए। इस बात का ध्यान रखना है भाई, बिना पीसीसी के काम नहीं हो पा रहा है। मैं आपको पहले बता चुका हूँ और फिर से बता रहा हूँ, बिना पीसीसी के काम बिल्कुल भी नहीं होगा। तो इस बात का खास ध्यान रखना है कि भाई अपनी पीसीसी अभी ही अप्लाई कर दें, और जो भी भाई मेरे जाना चाहते हैं वो भाई अपना ऑफिस इंटरव्यू दें। और भी इसमें एक ज़रूरी खबर है, वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जो भी मेरे भाई जाना चाहते हैं वो अगर उनका ऑफिस इंटरव्यू नहीं हुआ है, उनका ऑफिस में रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ है, तो वो भाई लास्ट डेट जो है इसमें 22 फरवरी इन्होंने बता रखी है। जी हाँ, जो इन्होंने लास्ट डेट जो बता रखी है 22 फरवरी बताई हुई है। तो भाई जो भी जाना चाहते हैं वो अपना 22 फरवरी तक पहुंच जाएं। लास्ट डेट 22 फरवरी है। 22 फरवरी के बाद अगर आप जाते हैं तो आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा ऑफिस में, ठीक है, और फिर आप क्लाइंट इंटरव्यू नहीं दे पाएंगे। तो इसलिए बेस्ट है कि आप जाना चाहते हैं तो आप 22 तारीख से पहले ही पहुँचें, लास्ट 22 तक तो पहुँच ही जाएं। अगर आप 22 के बाद पहुँचेंगे तो पॉसिबल नहीं है आपका ऑफिस में इंटरव्यू हो पाए, ऑफिस में आपका रजिस्ट्रेशन हो पाए। तो आपको इस बात का खास ध्यान रखना, लास्ट डेट भाई 22 फरवरी है, तो इस बात का भी खास ध्यान रखना, ये भी बहुत ज़रूरी खबर है, ठीक है। इसके बाद मैं बात करता हूँ भाई इसमें एज का, क्योंकि एज के लिए भी बार बार क्वेश्चन आ रहे हैं भाई। तो जो एज इसमें मांगी हुई है इन्होंने 25 से 45 साल, जी हाँ, 45 साल से ज़्यादा एज नहीं होनी चाहिए, 45 साल से कम ही एज होनी चाहिए, लास्ट 45 साल तक ही चलेगी। 25 से कम वाले भी पूछ रहे हैं भाई हमारी तो 23 साल है, 24 साल है, इसमें हो जाएगा भाई, नहीं हो पाएगा, पॉसिबल ही नहीं है। क्योंकि भाई इन्होंने साफ कहा है हमें 25 से लेके 45 साल, मतलब 25 स्टार्टिंग 45 लास्ट। जी हाँ, हम 45 से ऊपर भी नहीं लेंगे और 25 से नीचे भी नहीं लेंगे। तो इस बीच के जो भी मेरे भाई हैं, जिन भी मेरे भाई की एज 25 से 45 के बीच में है या 25 से 45 तक है, तो उनका काम हो जाएगा, ठीक है ना। क्योंकि एज को लेके भी कई बार क्वेश्चन आ रहे हैं, तो मैंने सोचा इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। और भी क्वेश्चन है, मैं उसके बारे में भी बता देता हूँ। जो लास्ट फ्लाइट गई है उसके बाद में बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले क्वेश्चन है, उसके बारे में मैं बता देता हूँ। कुछ क्वेश्चन है जो मैं बता रहा हूँ और कुछ क्वेश्चन है जिसके आंसर मेरे पास नहीं है भाई, उसके लिए आपको ऑफिस में ही जाना पड़ेगा, ऑफिस में ही बात करनी पड़ेगी, क्योंकि मेरा काम सिर्फ है आपको डिमांड के बारे में बताना, इंटरव्यू कब होगा ये बता सकता हूँ। और चीज़ें जो पूछनी है आपको उसके लिए आपको ऑफिस से ही कांटेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे कि अभी लास्ट वीडियो मैंने अपलोड किया उसमें ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं भाई कि ऑफ़र लेटर को लेके भी पूछे जा रहे हैं, तो भाई ऑफ़र लेटर के लिए आप जिसके कांटेक्ट में हैं आप उनसे बात कीजिए, क्योंकि ये सारी ऑफिशियल खबर है, इसके लिए आपको ऑफिस में ही जाना पड़ेगा। ये सारी डिटेल्स हमारे पास नहीं होती है, हमारे पास सिर्फ डिमांड के रिगार्डिंग, ठीक है, इंटरव्यू कब होगा इसके रिगार्डिंग ही खबर रहती है। इसके अलावा जो भी क्वेश्चन है, चार्जेस वगैरह और भी जितने भी चीज़ें हैं वो भाई आपको ऑफिस में ही जाके पता करना पड़ेगा, ठीक है ना। इसके अलावा और कोई क्वेश्चन है, नॉर्मल क्वेश्चन है, नॉर्मल चीज़ें हैं, वो हम बता सकते हैं आपको। एक चीज़ और एग्रीकल्चर को लेके।